गाजीपूर में हुरी जोरदार बारिश ने जहां लोगों को गर्मी से रहाद दिलाई है वहीं लापरवाह प्रशासन की पोल एक बार फिर खुल गई है यूपी में पिछले दो दिनों से मौसम ने जबरदस्त करवट ली है इसका असर गाजीपूर पर भी व्यापक पड़ा है वैसे तो बारिश दो दिनों से ही हो रही है लेकिन गुरुवार को हुई बारिश ने माहौल ही बदल कर रख दिया मौसल अधार बारिश के बाद शहर की सडकों का हाल तालाब जिसा हो गया है अभी आप अपने स्क्रीन पर जिस जगा को देख रहे हैं वो लंका सकलेनाबाद का इलाका है इसके साथ ही शहर के अन्य इलाकों में भी जल जमाव की समस्या देखने को मिली है जल निकासी की वेउस्ता सही नहीं होने और नालियों की जाम रहने से पानी सडकों को ही लबालब कर गया है बारिश के बीच गाजिपूर बलिया मुख्यमार्क लोगों के लिए और जानलेवा बन गया है इस सडक पर मौझूद गड़ों में पानी भर चुका है और एक्सिरन का खत्रा हमेशा मौझूद है ऐसे में परशासन तो सुनने वाला नहीं इसलिए लोगों को अपना ख्याल खुद ही रखना होगा गाजिपूर के ऐसी और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं